दोस्तो फ्लाइट 914 एक ऐसा प्लेन है जो टाइम ट्रैवल करके भविश्य में 36 साल आगे पहुँच गया दो जुलाई 1900 पापाई न्यू यॉर्क से मायामी जाने के लिए मलेशियन एयरलाइन्स का फ्लाइट 914 पजसा सबन पैसेंजर्स और 6 क्रू मेंबर्स के साथ टेक आफ करता है टेक आफ के कुछ ही समय बाद ये प्लेन रड़ार से गायब हो जाता है कई दिन बीथ गए लेकिन इस विमान का पता नहीं चला लोगों ने मान लिया कि ये विमान रहस्यमय तरीके से क्रैश हो गया इसके ठीक 34 सालों बाद 9 सितंबर 1902 में वेनेजुएला के कारकास एयरपोर्ट पर एक अंजान प्लेन लैंड करने को परमिशन मांगता है ATC कंट्रोलर पाइलेट से परिचाय मांगता है वे बोलते हैं कि ये पैन एम फ्लाइट 914 है ये सुनते ही ATC स्टाफ चौक जाता है क्योंकि ये वही प्लेन है जो 36 साल पहले गायब हो गया था पाइलेट उनसे पूछता है कि आज कौन सी तारीख है 9 सितंबर 1909 स्टाफ बोलते है ये सुनने के बाद पाइलेट एक लंबी सांस लेता है और प्लेन को लेकर वापस उड़ जाता है और फिर कभी नहीं मिलता